नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। A and B working separately can do a piece of work in nine and fifteen days respectively. A किसी काम को, ए और बी किसी काम को नौ दिनों तथा पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो वे दोनों के दोनों एक काम को कितने दिन में करते हैं? ए नौ दिन में करता है, बी पंद्रह दिनों में, ठीक है। तो नौ और पंद्रह का एलसीएम लीजिए, पैंतालीस, तो ये हमारा टोटल वर्क है। कैपेसिटी यानी एक दिन काम करने की क्षमता क्या है? पैंतालीस बटे नौ, पाँच यूनिट पर डे। और बी की कितनी है? पैंतालीस बटे पंद्रह, तीन यूनिट पर डे, ठीक है। अब क्या है, यदि वे बारी बारी से एक एक दिन काम करते हैं, ठीक है। अब एक एक दिन काम कैसे, पहले ए करेगा फिर बी, ए से शुरू किया गया तो काम कितने दिन में पूरा होगा? देखिए पहले ए ने किया, फिर बी ने, फिर ए ने, फिर बी ने, चलता रहेगा। तो ये जो साइकिल है बार बार रिपीट हो रहा है, तो ए बी का एक साइकिल है। अब पहले ए ने किया एक दिन, फिर बी ने किया दो दिन, तो एक साइकिल किसके बराबर है? दो दिन के बराबर है, ठीक है। दूसरा, ए एक दिन में कितना काम करता है? पाँच, और बी एक दिन में कितना काम करता है? तीन। तो एक साइकिल कितने यूनिट के बराबर है? पाँच और तीन, आठ यूनिट पर डे, ठीक है। काम कितना करना है? पैंतालीस यूनिट। अब आठ यूनिट एक साइकिल में होता है तो आठ से पैंतालीस के पास चलिए, आठू पंजू चालीस, यानी पाँच साइकिल में, पाँच साइकिल में कितना काम होगा? चालीस यूनिट, ठीक है। तो चालीस यूनिट हमने कर लिया, बचा हुआ कितना है? पाँच यूनिट, ठीक है। तो पाँच साइकिल जैसे हुए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच साइकिल कंप्लीट के बाद एक ही बारी आई, ठीक है। यूनिट काम कितना बचा हुआ है? पाँच यूनिट। एक ही कैपेसिटी कितनी है एक दिन में काम करने की? पाँच यूनिट। तो जो ये काम बचा हुआ है ये पाँच साइकिल के बाद ए अकेला कर देगा, कितने दिन लगेंगे उसे? एक दिन, ठीक है। अब हमें निकालना है काम कितने दिन में पूरा होगा। अब पाँच साइकिल को तो यहाँ लगे और एक दिन यहाँ, पाँच साइकिल कितने दिन के बराबर है? एक साइकिल दो दिन के बराबर है, तो पाँच साइकिल कितने दिन के बराबर हुए? दो पंजे दस दिन, ठीक है। और एक दिन ये जो ए ने काम किया है, ठीक है, तो टोटल मिला के कितने दिन हो गए? इलेवन डेज, ठीक है। तो option B is the right answer.